नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। उत्तराखंड में एक बार हाथ से निकलने के बाद कुख्यात खनन माफिया जफर को Moradabad Police ने शनिवार की तड़का एनकाउंटर के दौरान दबोच लिया। पुलिस और जफर के बीच यह एनकाउंटर पाकबड़ा में हुआ। इसमें जफर के पैर में गोली लगी है। वहीं एक पुलिसकर्मी भी जफर की फायरिंग से घायल हुआ है। इस खनन माफिया के खिलाफ हाल ही में एडीजी ने 1 लाख रुपए का इनाम घोषित किया था। इससे पहले उसके खिलाफ पचास हजार रुपये का इनाम घोषित था। Moradabad में पुलिस का शिकंजा कसने के बाद यह बदमाश शनिवार की सुबह दिल्ली भागने की फिराक में था। वहीं एसपी सिटी Akhilesh Bhadoria ने बताया कि इस एनकाउंटर में घायल खनन माफिया जफर व सिपाही संदीप को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इस बदमाश से पूछताछ के लिए अस्पताल पहुंचे एसी सिटी ने उसके कब्जे से एक पिस्टल और बाइक बरामद हुई है। बता दें कि दो दिन पहले ही इस जफर को पकड़ने के लिए Moradabad की एसओजी उत्तराखंड गई थी। वहां एक घर में दबिश के दौरान गोली चली और एक महिला की मौत हो गई। इस मामले में उत्तराखंड पुलिस ने मुकदमा भी दर्ज किया था। इस घटना के बाद एडीजी ने इस बदमाश के खिलाफ इनाम की राशि बढ़ाकर 1 लाख रुपए कर दिया था। आपको बता दें, तीन दिन के अंदर बदमाश जफर के साथ Moradabad Police का शनिवार की सुबह दूसरा एनकाउंटर हुआ। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए इन खबर के साथ।
इन खबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।